Good morning kids. How are you? I hope you all are good. अच्छे है ना सब? Okay, today's our lesson is Hindi. आज हम क्या पढ़ेंगे? हिंदी पढ़ेंगे। So take out your Hindi book from your bag and open page number twelve. Page number twelve. कौन सा पेज ओपन करना है? Open page number twelve. तो हमने पहले चार व्यंजन सीखे हैं ऑलरेडी, क, ख, ग और घ, है ना? उसका प्रैक्टिस कर रहे हैं ना सब बच्चे घर पे। अदरवाइज एक एक बार हो गया और वापस हिंदी का बुक खोला ही नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए। You have to practice daily basis, ठीक है? Now our next letter is च। अगला अक्षर है च। च से चार, च से चार, च से चम्मच, च से चम्मच, च से चार, च से चम्मच। च मेरे पास सब बोलेंगे, रिपीट आफ्टर मी। च से चार, च से चार, च से चम्मच, च से चम्मच। अगला अक्षर है छ। छ से छड़ी, छ से छड़ी। रिपीट आफ्टर मी। छ से छड़ी, छ से छाता, छ से छाता, छ से छड़ी, छ से छाता। Okay, now come to the next letter, ज। ज से जग, ज से जग। रिपीट आफ्टर मी। ज से जग, ज से जोकर, ज से जोकर, ज से जग, ज से जोकर। अगला अक्षर है झ। नेक्स्ट लेटर is झ। झ से झरना। झरना मीन्स what? Waterfall. Waterfall. अब बारिश में हमें दिखते हैं ना वाटरफॉल्स। झ से झरना, झ से झरना, झ से झूला, झ से झूला, झ से झरना, झ से झूला। ठीक है। So this is all your class work part. So write down C W here and here on these two pages write down C W.
तो आज हमने क्या देखा? च, छ, ज और झ। ठीक है, now come to the next page. Open next page, page number 14. This is your homework part. ये आपको क्या करना है? होमवर्क करना है। So write down H W here. अब क्या होमवर्क है? चित्र पहचानो और सही अक्षर जोड़ो। अब इस तरफ सारे चित्र दिए हैं और इस तरफ सारे अक्षर दिए हैं। जैसे कि उन्होंने हमें एग्जाम्पल दिखाया है कि ग से गाय, ये चित्र किसका है? गाय का, तो ग से मैचिंग होगा। ये चित्र है कमल, तो ये क से मैचिंग होगा। ये है खीरा, तो ख से मैचिंग होगा। Next picture is umbrella, sorry छाता, तो छ से मैचिंग होगा। छाता छ से मैचिंग होगा। फिर अगला चित्र है घोड़ा, घ, घ से घोड़ा, तो घ को मैचिंग होगा। और अगला चित्र है चम्मच, तो च से मैचिंग होगा। ठीक है, easy. So this is your homework part. और नीचे हमें ये बोल बोल कर पढ़ना है। क्या पढ़ना है? क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ। फिर से रिपीट, रिपीट वंस अगेन, फिर से एक बार बोलो। क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ। ठीक है, बोला। Very good, you guys are very smart. हाँ, सब बच्चे बहुत होशियार है। Now close this book and take your English book. English का बुक लेना है, नोटबुक। हाँ, टेक योर इंग्लिश नोटबुक। और नेक्स्ट पेज ओपन करना है और ऊपर यहाँ पे हमें लिखना है हिंदी और व्यंजन। And this is also your homework part. तो अभी ये, ये जो ऊपर का लाइन है ना, क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ये पेरेंट्स लिख के देंगे और नीचे बच्चों को लिखना है। क के नीचे क, ख के नीचे ख, then ग के नीचे ग, घ के नीचे घ, च के नीचे च, छ के नीचे छ, ज के नीचे ज और झ के नीचे क्या करना है? झ। ये सारा होमवर्क आज हमें कंप्लीट करना है। We have these two pages and in this book हमें ये बस मैचिंग करना है, है ना? इजी।
और ये करने के बाद में हमें रिवाइज भी करना है। हाँ, क ख ग घ से हमने क्या किया था, जैसे क से कबूतर और कमल, ख से खरगोश और खीरा, ग से गुब्बारा एंड गाय, घ से घर, घ से घोड़ा। ये सब डेली रिवाइज, रोज पढ़ना है ये। च से चार, च से चम्मच, छ से छड़ी, छ से छाता, ज से जग, ज से जोकर, झ से झरना, झ से झूला। और पीछे का भी जो अ आई भी किया है ना, अ से लेके औ तक, ये भी अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ औ, तो ये भी सब आपको आना चाहिए। So revise it once again, फिर से रिवाइज करना है। अ से अनार, अ से अदरक, आ से आम, आ से आलू, ई से इमली, ई से इडली, ई से ईख, ई से ईद, ऊ से उल्लू, ऊ से उपहार। ये बड़ा ऊ, ऊ से ऊपर, ऊ से ऊन, ए से एक, ए से एड़ी, आई से एल्बम, ऐ से ऐनक, है ना। ये रिवाइज अपना हुआ है ये, लेकिन वापस आपको करना है। ओ से ओखली, ओ से ओस, औ से औरत, औ से औजार, है ना। फिर अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ औ, ये स्वर है, तो ये स्वर भी आपको रिवाइज करने हैं और फिर व्यंजन रिवाइज करने हैं। ठीक है, समझ में आया? तो आज बस हिंदी का इतना करना है। And send me the homework. Okay, that's it for the day. Bye bye, have a nice day, stay home, stay safe, see you.